अब अलग अलग काम के लिए अलग अलग ऐप नहीं, हर दुकानदार की बस एक ही app, big bliss. Big bliss चुनें, केवल तीस सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं, अपने कारोबार को बढ़ाएं, मुनाफा कमाएं, खुशियां कमाएं। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों के सितारे में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों के सितारे में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं यहाँ पर share bazaar, कम्युनिटी बाजार का अपडेट और आज का राशिफल जानेंगे कि राशियों के हिसाब से आज आपका राशिफल कैसा रह सकता है, कौन सी राशियां आज लाभ कमाने की स्थिति में है, किन राशियों को आज बच के चलना सही रहेगा और ज्योतिष के आधार पर share bazaar और कम्युनिटी बाजार कैसा रह सकता है। और ये सब जानने के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं बाजार के जाने माने एस्ट्रो मनी गुरु कर्नल अजय जी। सबसे पहले उनसे आज का राशिफल जानेंगे। कर्नल अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
सुप्रभात अखिलेश राठी जी एवं मार्केट टाइम्स के सभी दर्शक बंधुओं, मैं colonel Ajay, C E O Ajay astro money guru, first global astro finance digital channel और Market Times TV के संयुक्त प्रयास से ये प्रोग्राम प्रसारित किया जा रहा है। आज तीन फरवरी सन दो हज़ार बाईस, आज का राशिफल। दोस्तों याद कीजिएगा, बाजार ऊपर है या नीचे, प्रश्न यह है कि क्या आप कमा रहे हैं, और आप और आपकी कमाई का सीधा संबंध होता है आपकी राशियों से, सीधा संबंध होता है आपके ग्रहों से। यदि आपने के ग्रह, आपकी राशि आपको मुफीद हैं, आपके लिए सकारात्मक रुख लेके आ रहे हैं, तो आपको बाजारों में लाभ प्राप्त करने में आसानी होती है और विपरीत होने के ऊपर परेशानियां बढ़ जाती हैं। भारतीय ज्योतिष में बारह राशियों को चार तत्वों में यानी फोर एलिमेंट्स में डिवाइड किया गया है: अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल। अग्नि तत्व की तीन राशियां होती हैं, एक, पांच, नौ यानी मेष, सिंह और धनु राशि। आज दिन आपके लिए मिश्रित रहने की संभावना है। एक कदम आगे, एक कदम पीछे, करूं ना करूं, रुक जाऊं, देख लूं, समझ लूं, इस तरह की बात दिमाग में आ सकती है। ग्यारह से बारह बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। दो, छह, दस, यह है पृथ्वी तत्व की राशियां यानी वृषभ, कन्या और मकर राशि। शानदार पृथ्वी तत्व की तीनों राशियां बहुत शानदार हैं। वृषभ यहाँ तक का चंद्रमा यहाँ पे अद्भुत रिजल्ट दिखा देते हैं और, और बुध ग्रह का अद्भुत <coughs> चमत्कारी रिजल्ट कन्या राशि को मिलते हैं। और मकर यानी जो शनि और मंगल दोनों को आ, की पूर्ति करता है वो है मकर राशि। आज दिन आपके लिए अच्छा रह सकता है, लाभ कमाने की स्थिति में रह सकते हैं, लेकिन एक से दो बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। तीन, सात, ग्यारह, यह है वायु तत्व की राशि यानी मिथुन, तुला और कुंभ राशि। मिश्रित रूप की तरफ इशारा कर रहे हैं। दो से तीन बजे के रूप में के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। चार, आठ, बारह यानी कर्क, वृश्चिक और मीन राशि।
जल तत्व की राशियां हैं, दिन मुफीद संभवतः नहीं है। यहाँ पर दे, दो देवगुरु, ये एक देवगुरु और एक दैत्य गुरु, यानी देवगुरु बृहस्पति और दैत्य गुरु शुक्र का कमाल इन जल तत्व की राशियों में देखने को मिलता है। लेकिन आज दिन आपके लिए संभवतः मुफीद नहीं है, सावधानी रखिए तीन से चार बजे के बीच में। जी अखिलेश जी।
जी, तो आज कुछ ऐसा रह सकता है आज आपका राशिफल। यहीं से कर्नल जी बात करें अगर कम्युनिटी बाजार की, तो सबसे पहले कृषि जिनसों के ऊपर बात करना चाहूँगा। कृषि फसलों में आज आपको क्या लगता है? सबसे पहले बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल में देख रहे हैं कि काफ़ी सीमित दायरा देखने को मिल रहा है। तो बिनौला खल में आपको क्या लगता है, अब मंदी है, आगे तेजी है, सीमित दायरा है, कैसा रुझान रहेगा?
देखिए, बिनौला खल तक की जहां तक बात है कॉटन सीड oil के की, मुझे लगता है कि आज कुछ कमजोरी की संभावनाएं बनती है। और ये कमजोरी की बात मैं लगातार पिछले कई दिनों से कह रहा हूँ।
हम्म जी।
जब ये चौंतीस सौ रुपए से ऊपर का ट्रेड कर रहा था और हाजिर के बाजार में तो ये पैंतीस सौ और सैंतीस सौ रुपए तक के भी बाजार देखे गए थे। उस वक्त भी मैंने यही कहा था कि देखिए कि ये जो लेवल्स हैं, इन लेवल्स के ऊपर बाइंग नहीं बनती है, क्योंकि कपास खली पशु पशु आहार है और पशु आहार की को सब्स्टिट्यूट बाजार में उपलब्ध होते हैं। जब एक सीमा से ज्यादा या ऊपर जाती है तो उस समय के उसके बाद किसान और पशुपालक या डेयरी फार्मिंग वाले आ, इसका कुछ अल्टरनेट सोचने लगते हैं, चाहे वो मक्का हो उसमें मिक्सिंग हो या बाकी दूसरी पशु आहार उसके अंदर मिक्सिंग करने लगते हैं, क्योंकि इस ये ऐसी एसेंशियल नहीं है कि इसके बगैर काम नहीं चलेगा। ये तो संख्या में यानी क्वांटिटी में कम हो, हो सकती है। और यही वजह है कि देखिए लगभग दस प्रतिशत से अधिक की गिरावट ऊपरी स्तरों से कपास खली की ने देख ली है। मुझे लगता है कि आज इसके अंदर कमजोरी की संभावनाएं बन सकती हैं कपास खली के अंदर।
हम्म
और ये इकतीस सौ का जो भाव है, इकतीस सौ चौवालीस, इकतीस सौ तीस या इकतीस सौ का नीचे का भी भाव आज देखने को मिल सकता है, इकतीस सौ का लेवल तोड़ सकता है। महत्वपूर्ण ये रहेगा कि कपास खली के अंदर आने वाले कुछ समय के अंदर एक बड़ी तेजी बनेगी, लेकिन उससे पहले गिरावट रहेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन वो गिरावट कब तक रहेगी, कहाँ से तेजी बनेगी, इसके ऊपर भी हम लोग प्रतिदिन आपसे चर्चा करते हैं। आज कपास खली के अंदर आज कमजोरी की संभावनाएं बन सकती हैं। जी जी अखिलेश जी।
जी, तो जैसा कि कर्नल अजय जी ने बताया कि आज कपास खली में कुछ कमजोरी की संभावना बनती नज़र आ सकती है, लेकिन अभी जैसे कर्नल अजय जी ने बताया कि आने वाले समय में कपास खली में तेजी भी ज़रूर बनेगी, शानदार तेजी आएगी, लेकिन उससे पहले गिरावट भी रहेगी। यहीं से कर्नल अजय जी बात करें अगर कपास की, तो मंडियों में तो देख रहे हैं कि आवकों में लगातार बढ़ोतरी है, दामों में भी लगातार बढ़ोतरी है और बजट में भी कहा गया है कि जो कपड़े हैं वो सस्ते होंगे। आपको क्या लगता है अब ओवरऑल कपास का रुख कैसे रहने वाला है?
देखिए, कॉटन बड़ा मिस्टीरियस होते जा रहा है और रहस्यमयी कमोडिटी बनती जा रही है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के अंदर कॉटन के अंदर अच्छी तेजी बनी, एक सौ पच्चीस सेंट एक सौ पच्चीस का लेवल भी क्रॉस किया है।
हम्म जी।
और जहां तक अराइवल का सवाल है कि अराइवल भी लगातार अच्छी दिखाई जा बताई जा रही है अलग अलग मंडियों के अंदर। और कपास खली के अंदर, सॉरी कपास यानी कॉटन के अंदर भी मुझे कुछ थोड़ा सा पॉज आता नजर आ रहा है, कुछ पॉज आता नजर आ रहा है।
हम्म
और और एक इस यहाँ से एक बड़ी तेजी फर्दर लेने के लिए एक थोड़ा सा ठहराव की आवश्यकता होती है। ये टेक्निकल है। जब एक तरफा बाजार चलते हैं, कॉटन ने देखिए जबरदस्त तूफान मचा दिया है और कॉटन ने सभी मार्केट विशेषज्ञों को विपरीत जाकर, हमने जब आपको सितंबर अक्टूबर में बताया था और उसके बाद तो देख लीजिए कि कॉटन ने रुकने का नाम नहीं लिया है।
हम्म जी
लेकिन कपास के अंदर कभी कभी अभी ठहराव नहीं हुआ तो फिर ऊपर जाके और ऊपर के अंदर उसके बाद फिर इसमें थोड़ा सा दिक्कत आएगी। तो कॉटन के अंदर एक बड़ी छलांग के पहले आपको थोड़ा सा नीचे या थोड़ा सा पॉज होना जरूरी है, जो संभवतः एक आध दिन में आपको देखने को शायद मिल जाए। जी अखिलेश जी।
जी ये से कर्नल अजय जी, और कौन सी कमोडिटी है agri में जिनमें आज आपको मंदी तेजी की संभावना लग रही है?
देखिए, कपास खली कपास कपास के ऊपर बात की, इसके अलावा मैं धनिया के ऊपर भी बात करना चाहूंगा।
जी।
धनिया के अंदर दस हजार पाँच सौ का स्तर भी देखा गया, अब ज्यादा छह हजार दो सौ तीन सौ से दस हजार पाँच सौ तक के स्तर धनिया ने देखे।
हम्म
अब मुझे लगता है कि धनिया के अंदर भी कुछ थोड़ा सा ठहराव आने की संभावनाएं बन सकती है, इसके लिए विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो धनिया के अंदर जो बिल्कुल छोटी अवधि के ट्रेडर हैं, यानी एक आध दिन घंटे के, जो क्योंकि एनसीडेक्स के ऊपर क्योंकि अभी कोरिएंडर है यानी धनिया है, यहाँ पर बहुत तेजी से लोग ट्रेड कर सकते हैं।
हम्म जी
लेकिन जो हाजिर के व्यापारी हैं उनको धनिया के लिए अलग स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ेगी, और जो एनसीडेक्स पे फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं, इंटरडे के अंदर यानी सुबह लेते हैं शाम को बेचते हैं, उनको थोड़ी सी अतिरिक्त सावधानी रखनी पड़ेगी आज धनिया के अंदर। और इसके अतिरिक्त एक और जो इम्पोर्टेंट कमोडिटी बन रही है वो है आपके हल्दी। हल्दी के अंदर भी बहुत तेजी से उतार चढ़ाव चल रहा है और ये करीबन नौ हजार छह सौ सोलह रुपए के ऊपर कल बंद हुई थी।
हम्म जी।
आज ये ये नौ हजार नौ हजार छह सौ सोलह का स्तर तोड़ सकती है, लेकिन उसके बाद में निचले स्तर पर बाउंस बैक भी होने की संभावना है।
जी।
तो हल्दी के अंदर भी आज बड़ा उतार चढ़ाव रह सकता है। एक और मैं अपने दर्शकों को आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि इस बाजार में सिर्फ और सिर्फ वही कमा सकते हैं जो कि धैर्य से अपना माल रख सके।
जी।
यदि धैर्य खो देते हैं तो निश्चित रूप से परेशानियां होती हैं। दूसरी परेशानी उन लोगों को होती है कि जो वो ओवर कैपेसिटी से काम करते हैं, यानी कैपेसिटी एक या दो लॉट की होती है और वो काम करते हैं पांच से दस लॉट का।
हम्म
तो जरा सा भी यदि एक आध दो परसेंट की, की, की फ्लक्चुएशंस आती हैं तो वो घबरा के माल छोड़ देते हैं। तो महत्वपूर्ण ये रहेगा अपनी क्षमताओं से काम करें, जितनी ताकत है उससे कम काम करें, बराबर या उससे अधिक काम करने की कोशिश ना करें, तो निश्चित रूप से आपको फायदा होने की संभावना अधिक बनेगी। और मैं हमेशा ये कहता हूं कि बाजार हो, चाहे एन सी डी एक्स हो, चाहे एम सी एक्स हो, चाहे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो, सबके अंदर आप धैर्य से और छोटा काम करें, क्षमता से अधिक काम बिल्कुल नहीं करें और ऑफिशियल लेवल पे काम करें, डब्बे के ऊपर अनऑफिशियल काम करने से बचें। आपको थोड़ी सी ब्रोकरेज तो ज्यादा देनी पड़ेगी, थोड़ा सा मार्जिन भी देना पड़ेगा, लेकिन आपकी सुरक्षा की गारंटी हो जाती है। आप कभी भी ओवर लिमिट काम नहीं कर पाते हैं और ओवर लिमिट आप काम नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से आप जीत जाएंगे। परेशानी यह है, दस लाख की कैपेसिटी है, काम कर रहे हैं पांच करोड़ का, दस चार करोड़ का, दस करोड़ का, वो लोग कभी भी इस बाजार के अंदर लंबे समय तक सर्वाइवल नहीं कर पाते हैं।
हम्म जी।
तो इसका विशेष ख्याल रखना चाहिए। जी अखिलेश जी।
ये से कर्नल जी बात करें अगर तेल तिलहन की, तो तेल तिलहन में आपको क्या लगता है, अब तेल तिलहन में कैसा रुझान रह सकता है? विदेशों में देख रहे हैं सोयाबीन तिलहन काफ़ी तेज है, पंद्रह सौ तीस डॉलर के पार निकल चुकी है। वहीं sarson की अराइवल्स आने वाली है मंडियों के अंदर भारत में। ऐसे में आपको क्या लगता है खाद्य तेलों का बाजार अभी कैसा रह सकता है?
एडिबल ऑयल्स के अंदर देखिए सोयाबीन ने बड़ी अच्छी मूवमेंट करी, लेकिन आप तो मुझे लगता है ऊपरी स्तरों पर थोड़ा सा सोयाबीन में सावधानी रखनी चाहिए।
हम्म
और जहां तक sarson का सवाल है, बिल्कुल फरवरी का महीना शुरू हो चुका है और फरवरी फरवरी के अंत तक जो महत्वपूर्ण रबी की जो सबसे बड़ी फसल है sarson, वो भी बाजारों में देखने को मिल रही है।
जी।
और जहां तक जो आंकड़े सरकार द्वारा जारी किए गए हैं वो उसके अंदर करीबन चौबीस पच्चीस प्रतिशत माफ कीजिएगा चौबीस पच्चीस प्रतिशत की अधिक बिजाई है। और ये भी संभावना जताई जा रही है कि इस बार sarson की जो फसल है वो जादुई आंकड़ा भी प्राप्त कर सकती है।
हम्म
लेकिन इन सब का निर्णय होने वाला है अगले दस दिन में।
जी।
अगले दस दिन बहुत महत्वपूर्ण होंगे sarson के लिए। याद कर लीजिए, नोट कर लीजिए कि दस अगले दस दिन sarson के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे।
हम्म जी।
क्या sarson के भाव ऊपर जाएंगे या फिर यहाँ से होगी जबरदस्त मुनाफा वसूली, और बाजारों के अंदर जैसे ही sarson आने लगेगी बाजार किसानों के चेहरे खिलेंगे या फिर व्यापारियों के चेहरे खिलेंगे। तो देखिए दो महत्वपूर्ण, किसानों के चेहरे तो तभी खुलेंगे जब उनको उनकी फसलों को दाम अच्छा मिलेगा, और व्यापारियों के, के चेहरे तभी खुलेंगे कि जब उनको नीचे माल मिलेगा, ताकि वो अगले दो तीन चार पांच महीने के अंदर उसको बेच के मुनाफा कमा सके।
हम्म जी।
कौन किनका पलड़ा भारी रहेगा ये बहुत महत्वपूर्ण होगा, इसका निर्णय अगले दस दिन कर देंगे। तो दोस्तों मैं यही कहूंगा कि अगले दस दिन बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत क्लोज तरीके से वॉच कर लीजिए। अगली मलट में दे रहा हूं, उसको विशेष ध्यान रखिए। जी अखिलेश जी।
जी। ये से कर्नल जी बात करें अगर नॉन agri की, तो नॉन agri कम्युनिटीज़ में आपको क्या लगता है? क्योंकि देख रहे हैं कि सोने में तो कभी मंदी तो कभी तेजी देखने को मिल रही है। दूसरा कच्चा तेल भी मंदी तेजी की ओर ज़्यादा तो तेजी देखने को मिल रही है, लेकिन जियोपॉलिटिकल टेंशन्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या उसका असर सोने चांदी की कीमतों पर और कच्चे तेल की कीमतों पर पॉजिटिव की ओर रह सकता है क्या?
देखिए, बड़ा अहम सवाल पूछा है। कच्चा तेल, क्योंकि रशिया रशिया और यू एस के बीच में यूक्रेन को लेके काफी तनातनी चल रही है और अभी तक कुछ उसका कोई समाधान भी शायद नजर नहीं आ रहा है।
जी जी।
अभी इसके अंदर मुझे लगता है कि इसके अंदर ये ये एक्सट्रीम लेवल पे धीरे धीरे बढ़ने की संभावना बन रही है एस्ट्रो फाइनेंस के मुताबिक।
हम्म
और जहां तक सवाल है कि सोने चांदी ने सोने चांदी ने अच्छी मूवमेंट दी है पिछले दो दो, दो तीन ट्रेडिंग सेशन के अंदर मेटल ने और सोने चांदी ने अच्छी मूवमेंट दी है। मुझे लगता है कि जो तेजी बनी हुई है उससे आप मुनाफा वसूल कर लेना चाहिए, थोड़ा सा रुकना चाहिए, क्योंकि आ, आने वाले जो सप्ताह है वो भी क्लोजिंग के बिल्कुल नजदीक है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा रुकना चाहिए, क्योंकि बाजारों के अंदर गिरावट के के टाइम पे जो माल खरीदा है उसको जब तेजी में बेच लेना चाहिए, और जब जब मुनाफा अच्छा मिल रहा है तो उसके बाद में लालच नहीं करके उसमें उसको मुनाफा वसूल कर ले, वो चतुर व्यापारी की पहली पहचान होती है।
हम्म
क्योंकि और अधिक लालच करना, और अधिक मिले और अधिक मिले और अधिक मिले, ये इसका कोई प्रकाशता नहीं है।
जी
तो जब अपने को मुनाफा अच्छा मिल रहा है तो उस टाइम ले लेना चाहिए। अब जो पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में जो आप जिन्होंने हमारे शो सुने थे उन्होंने अच्छा मुनाफा कमाया। कॉपर ने जबरदस्त मूवमेंट करी, सिल्वर ने शानदार मूवमेंट की, सोने ने भी अच्छा अच्छा लाभ कमा के दिया। मुझे लगता है कि अब अब थोड़ा सा रुकना चाहिए। जी अखिलेश जी,
जी। ये सर कर्नल अजय जी, बात करें अगर अब स्टॉक मार्केट की, तो स्टॉक मार्केट में आज कैसा रुख दे, देखने को मिल सकता है? मंदी रहेगी, तेजी रहेगी, और किन स्टॉक्स में आज अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
जहाँ तक स्टॉक मार्केट का सवाल है, देखिए कि मैं मैं मेरा यही कहना है कि आज आप निफ्टी और सेंसेक्स पर नजर रखना छोड़ दें।
हम्म
आज आप stock specific, industry specific, sector specific चलें। आज ऑटोमोबाइल है, शुगर सेक्टर है, इसके ऊपर आप नजर रखें तो ज्यादा बेहतर रहेगा।
जी।
आप नजर रखिए टाटा मोटर्स पर, मारुति मारुति सुजुकी के ऊपर, अशोक लेलैंड के ऊपर, आयशर मोटर जैसे कंपनियों पर आप नजर आपको नजर रखनी चाहिए, क्योंकि इसमें महत्वपूर्ण बात यह भी है क्योंकि <clears throat> budget declare हो चुका है और आने वाले जो समय के अंदर काफी कुछ चेंजेज आने वाले हैं।
हम्म
उन चेंजेस के अंदर ऑटोमोबाइल सेक्टर को भी लीड करना ही पड़ेगा, और विशेषकर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर जो है यानी उसके ऊपर चर्चाएं हो रही हैं, तो मुझे लगता है कि एक ऑटोमोबाइल सेक्टर जो पिछले कुछ महीनों से लगातार उसमें पॉज की स्थिति में था और विदेशी संस्थागत निवेशकों ने काफी माल हल्का भी किया है, जिसमें बैंक है, ऑटोमोबाइल है,
जी। हम्म
मेटल है, अब एफ एम सी जी है।
हम्म।
और अब निचले स्तर पर तो ये जो इन लेवल्स के ऊपर यदि हम माल नहीं खरीदेंगे तो वो ठीक नहीं रहेगा। मुझे लगता है कि अब इसमें थोड़ा सा माल खरीदना चाहिए। और शुगर स्टॉक्स भी जो हैं, विशेषकर अवध शुगर है, राणा शुगर है, शक्ति शुगर है, बलरामपुर चीनी वगैरह है, इनके अंदर भी मूवमेंट बनने चाहिए। अब विशेषकर जो है ओमिक्रॉन का भी थोड़ा सा खतरा धीरे धीरे कम होता जा रहा है।
जी।
होटल, रेस्टोरेंट, शादी विवाह, इन सभी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन धीरे धीरे हटती जा रही हैं। तो मुझे लगता है कि अब ये समय है कि इन स्टॉक्स के ऊपर निचले स्तरों पे जो मिल, माल मिल रहा है उनको लेना उचित रहेगा। यही मेरा कहना है। सेंसेक्स और इस, और इस पे कुछ ज्यादा विशेष चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अच्छी मूवमेंट मिल रही है तो उसका फायदा उठाना चाहिए।
हम्म। जी।
मारुति सुजुकी के ऊपर मेरी पहली पसंद होगी, सरकारी क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है ऑटोमोबाइल, और इसके नंबर्स भी जो है वो अच्छे आने की उम्मीद रहेगी, तो इसके ऊपर नजर रखनी चाहिए।
हम्म।
और एक और महत्वपूर्ण बात मैं चलते चलते अपने सभी दर्शकों को कहना चाहूंगा कि ये शो आपको फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी और फंडामेंटल एनालिसिस के संयुक्त प्रयासों से प्रसारित किया जा रहा है।
जी।
कोई भी व्यापारिक निर्णय या ट्रेडिंग डिसीजन लेने से पहले आप अपना स्वयं का अध्ययन, विवेक और अपने सलाहकार से भी अवश्य अवश्य सलाह कर लें। किसी भी प्रकार का लाभ हानि की की रिस्पॉन्सिबिलिटी चैनल या विशेषज्ञ की नहीं होगी। ये डिस्क्लेमर हमें देना लाजमी होता है जब भी कोई हम फाइनेंशियल मार्केट की बात करते हैं।
जी।
तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। Happy trading.
तो आज कुछ ऐसा रह सकता है आपका राशिफल, स्टॉक मार्केट और कमोडिटी मार्केट। बहुत बहुत शुक्रिया कर्नल अजय जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। फिलहाल बाजारों के सितारे में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।